हम सभी की प्यारी माखन चूर का जयर्मदीन आने वाला है और ऐसे में अलग अलग जगों पर अलग भोग बनाई जाते हैं कनया के लिए आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं कुछ ऐसी भोग जो उनकी बहुत ही पसंदिदा हैं और जो जन्मास्ट में के अउसर पर जिसकी रेसेपी मैं शेयर कर चूकि आप चौक तो देख सकते हो बड़ यह मखाना की पंजरी जो बहुत ही फटा फट से बनकर तयार हो जाती है एक कढ़ाई लिया है और इसमें एक चम्मच घी आट क्या है आप इसमें घी काहीं इस्तमाल करें इसमें हमें सबसे पहले कु बड़त आईगी तो बस हमें इने निकाल लेना है क्योंकि मैंने शुरिवात में घी थोड़ा जादा लिया था तो मेरा घी बच गया है अगर आपका खत्म हो गया है तो आप थोड़ा सा और घी आट कर सकते हैं इसमें अब मैंने मखानी आट कर दिया है मैंने यह आपे 50 ग करके इसे निकाल करके और थोड़ा ठंडा कर लेंगे मखानी को निकाल करके मैंने इसे थोड़ा सा ठंडा कर लिया है इतना ठंडा कर ले कि आप इसे आसानी से ग्राइंड कर सके अब एक जार में सारा मखाना डाल करके और इसका हमें पाउडर रेडी करना है इसी ग्राइं अब पटा फट से पंजरी को रेडी करेंगे तो मैंने यहां पर एक बड़े से बरतन में सारा मखाना वाला पाउडर आड़ कर दिया साथी में दो चम्मच PCV चीनी आड़ की है आप अपने टेस्ट के कॉर्डिंग आड़ कर सकते हैं फ्लेवर के लिए मैंने यहां पर आदी चोटी चम्मच इलाइची पाउडर आड़ किया है और साथी में जो मैंने ड्राइफ्रूट्स को भूने वे थे ना वो सारे मैंने इसमें आड़ कर दिया है क्योंकि इनमें जो ड्राइफ्रूट्स बगरा आड़ किये वे ना तो वो काफी जादा हेल्दी है तो आपने देखा कितनी फटा फट से हमारा यह मखाना पंचरी बन करके तयार हो चुका है अगर आपने मखाने को पहले से भून करके ग्राइंड करके रखा हो है ना फिर तो यह बिल्कुल पांच मिनट में रेडी हो जाएगा बस आप ड्राइफ्रूट्स को फटा फट से भून ले और इससे रेडी कर ले आज की दूसरी रेसिपी जो मैं बनाने वाली हूँ वो है हमारी कनईया का पसंदिदा नारियल मखाना पाग जो बहुत ही इजी है बड़ कई बार कुछ प्रॉब्लम साती है तो चलिए फटा फट से इसकी रेसिपी को देखते हैं इस आसान सी रेसिपी को बनानी के लिए मैंने यहाँ पे नाडियल लिया वह है तो एक सुखा नाडियल था मेरे पास जिसे मैंने कुछ इस तरीके से ग्रेट कर लिया है साथी में एक बड़ा चमच घी लिया है आदी चोटी चमच इलाइची का पावडर लिया है बहुत ही अच्छा फ्लेवर देते हैं दो बड़ी चम्मच भुनेवे मुंग फळी लिया है और साथी में देड़ सु ग्राम चीनी लिया हुआ है आप अपने टेस्ट के कॉर्डिंग उपर नीचे कर सकते हैं सबसे पहले कढ़ाई लेंगे और इसमें घी डाला है सारा घी एक पार में नहीं आट करेंगी अभी मैंने आधा चम्मर घी आट किया है इसमें हमीं सबसे पहले ड्राइफ रूट्स को और मखाने को भून लेना है तो वैंने यहां पर मखाने को बस 3-4 मिनट के लिए भूनें यानि कि यह भून चुका है जादा इसे नहीं भूनना है तो अब इसे निकाल लेंगे बचावा जो घी है उसे मैंने इसमें डाल दिया है अब हमें इसमें किश्मिश को रोस्ट करना है मैंने यहाँ पर एक बड़ा चमच किश्मिश लिया वे आप अपने पसंद के कोई भी इसमें अट कर सकते हैं जो भी आपको पसंद जैसे काजु पादाम खर Táb – कि एक पैन लिया गी और इसमें चाया डाल दिया है नारियल को भूनने से पहले हमें इसमें कुछ भी घी अगरा आट नहीं करना है क्योंकि जब आप नारियल को भूनेंगे तो इसमें घी डालने के बिल्कु भी ज़रुरत नहीं है फ्रेंट्स वैसे तो पाक बनानी के लिए यह जो सूखा नारियल आता है वही बिल्कुल पर्षपेक्ट होता है बट अगर आपके पास सैफे लेबल नहीं है तो आप यहाँ पर डेजिकेटेड कोकोनेट का इस्तमाल कर सकते हैं तो गयास का फिल्क करके इसने हम निकाल लेते हैं और चलते हैं अगले अगले प्रॉसेस के तरफ नेक्स्ट हमने जो यहाँ पे मखाने भूने हैं हमें उसका पाउडर बनाना है तो अगर आप चाहे ना तो इसे हम हाथों से भी तोड़ सकते हैं लेकिन मैं इसे ग्राइड कर रहे हूँ तो वो पाग में दिखनी में भी काफी अच्छा लगता है और टेस्ट भी काफी अच्छा आता है तो इसे अब हम निकाल लेंगे मखाना को ग्राइंट कर लिने के बाद अब हमें मुंखफली का पाउडर बनाना है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था तो मैंने आप भी मुंखफली को ड्राय रोस्ट किया है और इसके छिलके को अलग कर लिया है जार में से डाल देंगे और जिस तरीके से हमने मखानी को ग्राइट किया है बिलकुर उसी तरीके से बीच बीच में इसे रोकते हुए हमें इसका दरदरा पाउडर बना करके तयार करना है तो यहाँ पर यह हमारा पाउडर बन करके तैयार हो चुका है इसे भी हम निकाल लेंगे चलिए बढ़ते हैं अगले प्रॉसेस की तरफ तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई लिया है अब हम बनाने वाले हैं चाशनी तो यहाँ पर मैंने 1500 ग्राम चीनी लिया है जिसमें मैं आधा कप पानी आट कर रही हूँ पानी हमें बहुत जादा आट नहीं करना है अगर मैं कप के मिज़मिट से बताओ तो मैंने यहाँ पर वन थर्ट कप चीनी लिया हूँ था जिसमें मैंने आधा कप पानी आट किया है हमें इसे अभी high flame पर पकाना है जब तक शुगर अच्छे तरीके से melt ना हो जाए इसके बाद हम इसका flame low कर देंगे और low flame पर इसे तकरिबन 5-6 मिनट के लिए पकने देंगे आप देख सकते हैं कि चांशनी में कुछ इस तरीके से bubbles आ रहे हैं तकरिबन मैंने इसे 6 मिनट के लिए पकाया है low flame पर अब मैं आपको दिखाते हूँ यह देखे जब मैं आपको इसे गिरांक के दिखानी हूँ तो यह देखे हमारी जो चांशनी वो बिल्कुल एक तार में गिर रही है तो एक तो यह साइन है कि हमारा चांशनी बिल्कुल पर्फेक्ट बना है और या फिर आप इसे हाथों से चेक करके पता लगा सकते हैं जब आप इसे हाथों में टच करेंगे या यह देखे है कुछ इस तरीके से यह एक तार फॉर्म हो रहा है यानि कि यह बिल्कुल पर्फेक्ट है फ्रेंट्स चांशनी को जाधा बिल्कुल ना पकाए यही गलती है जिसके कारण अगर आपने कभी पांग बनाया होगा तो आपका पांग पर्फेक्ट नहीं बनता है क्योंकि आप उसे जाधा पका देते हैं हमें इसे सिर्फ एक तार की चांशनी तक ही पकाना है एक्स्ट्रा नहीं पकाना है जब इस तरीकी की एक तार की चाश्णी बन करके त्यार हो जाएगी अब हमें इसमें सारी चीज़े आट कर दी है अगर आप चाहे तो थोई दिर के लिए ग्यास का फ्लीम आफ कर सकते मैंने यहाँ पे लो रखा हुआ है तो नारियल के साथ ही मैंने इसमें भूने वे मुंफली का पाउडर साथ ही में मखाने का पाउडर और हमने साथ ही में जो ये जाइफल के पाउडर काली मिर्च और इलाइची पाउडर लियावे वो सारी इसमें आट कर देने है किशमिश भी आट कर दे और बस सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला दे यहां पर से आपका काम बहुत ही फास्ट हो जाता है जब आपका चांस्टी रेडी हो जाए तो सारी चीज़े आपको बेल्कुल फटा फट से डालनी है फटा फट से मिक्स करना है और बस इसे फटा फट से आपको जमनी के लिए डालना होगा क्योंकि इस टाइम पर क्या होगा ना जब आप इसे अच्छे तरीके से मिला देंगे और ग्यास का फ्लीम ओफ कर देंगे तो शुगर आपकी जमनी शुरू हो जाएगी ऐसे में अगर आप बहुत टाइम लेंगे तो जो आपका पाग है वो अच्छे तरीके से सेट नहीं होगा और बिल्कुल इसी तरीके से बिखरा बिखरा रह जाएगा तो इस बात का ध्यान रखे तो जब तक आप इससे मिक्स करें तब तक आप पहले से ही एक प्लेट में या फिर जो भी ट्रे आप ले रहे हैं उसे अच्छे तरीके से घी से ग्रीस कर लें इसके बाद इसमें फटा फट से पाग वाला सारा मिश्टन डाल करके और इसे बढ़िया तरीके से स्प्रेट कर दें यह सारी काम आपको बहुत ही फटा फट से करने हैं क्योंकि यह बहुत ही जल्दी जल्दी फिर जमना शुरू हो जाएगा इसलिए इस बात का ध्यान रिखे कि यह सारी काम आपको बिल्कुर फटा फट से कर लेने हैं किसी चम्मच की मदद से या फिर अगर अगर आप हाथों से कर पाते हैं तो हाथों की मदद से इसे बढ़िया तरीके से स्प्रेट कर दें मैंने यहाँ पर एक चम्मच की मदद से कुछ इस तरीके से इसे इकवल कर दिया है ताकि उपर का सर्फिस बिल्कुर इकवल लगे सेट हो चुका है तो हमें इसमें कट लगा देने हैं इसे क्या होगा कि जब आपका पाख बन करके रेडि होगा ना तो आराम से वह निकल जाएंगे तो जिसभी शेप में आप उने बनाना चाहते हैं बरफी के शेप में रेक्टांगल के शेप में अपने पसंद अनुसार पाग्पर के लिए बिल्कुल और खाने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाए यह कफी असानी से निकल जा रहा है तो आप इसी थोड़ देर के लिए गर्म कर सकते हैं तक्रिबन 30 सेकंड के लिए तो वह आपके असानी से निकल लाएंगे पांग को मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूं ये देखें काफी आसानी से ये टूट रहा है खाने में भी बहुत ही यमी होता है तो आप इसे जरूर ट्राइ करिएगा अगर आपने वेडियो को ध्यान से देखा है और आप सारी टिप्स को फॉलो करेंगे न तो फर्स जब आपका चांशनी रेडी हो जाए तो फटा फट से आप इसमें सारी चीजे डाल करके मिलाती हुए और फटा फट से इसे आप सेट करने के लिए रख दे वरना उसे सेट होने में दिक्कत होती है तो बस कुछ बातों को ध्यान रख करके आप घर पर ही बहुत आसानी सी पाग बना करके त्यार कर सकते हैं तो आप भी इस रेसिपी को ट्राइब करिए और अपने कनहिया के भोग के लिए जरूर बनाएए वीडियो के शिरुवात में ही मैंने कहा था माखन चोर तो माखन चोर के लिए माखन ना हो ऐसा हो सकता है क्या तो चलिए फटा फट से बन सबसे पहले मैंने ग्राइंडर जार लिया और इसमें हम यह सारा का सारा मलाई डाल देंगे यह मलाई बिलकुल भी फ्रेश है तो कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है अच्छा अगर आप चाहो ना तो बिना मिक्सी के भी आप इसे बना सकते हो मैं वो आगे वीडियो में तो सबसे पहले मैंने इसमें सारा का सारा मलाई डाल दिया और इसमें डालेंगे हम पानी क्योंकि अभी का मौसम है तो ऐसे में आप नॉर्मल पानी का इस्तमाल कर सकते हो और अगर गर्मी का टाइम होता है तो आपको ठंडा पानी लेना होता है और अगर ठंड का मौसम होत कर दिया थोड़ा सा चलाइए रुकिये चलाइए रुकिये और बीच बीच में चेक करते जाएगे इसके बाद आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी और डालते जाएगे इसके बाद वापसे ब्लेंट करिए फिर से आप चेक करिए देरे जब आप ऐसा करते जाओगी तो आप किसी बड़े बरतन में ले लिजे मलाई और उसमें आप पानी डाले और उसे बढ़िया से मिक्स करिए थोड़ी मेंनत लगी बट कुछ ट्राहिं में ही लगो छे से साथ मिनट लग जाएंगे और फिर आप देखोगी कि मिक्स करते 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 आपका जो मांखन है वो सारा मखन अलग हो गया तो मैंने सारा उसे निकाल लिया लेकिन अभी आप देख रहोगे कि साइड में काफी जादा दूध है तो अब हम इसे अच्छे से हाथों से दबाएंगी ताकि इसके अंदर जितना भी एक्स्ट्रा दूध है वो सारा का सारा निकल जाए यह बहुत मतलब आसान से सिंपल सी रेसिपी है तो अगर आप जनमास्ट में के दिन भी बनाऊगी तो बहुत ही फटा फट से बन करके तयार हो जाएगी अब इसके ओपर आप मिश्री डाल देना क्योंकि उन्हें मांखन मिश्री के साथ काफी जादा प्रियर है और पिर आप उन्हें दबा देना अब वह आपका केसर का फ्लेवर वाला मांखन मन जाएगा आप अपनी पसंद के अनुसार बना सकते हो तो मांखन भी हमारा बन करके तयार हो चुका है चलिए पटा पट से बढ़ते हैं अपनी आखरी रेसिपी की तरफ कनिया का एकॉर्णम लड़ो गुपाल तो आज उनके लिए बनाएंगी बेसन चुर्मा के लड़ो जो इतनी जादा लाजवाब बनेगे ना चलिए इसकी रेसिती को देखते हैं तो इसके लिए यहां पर मैंने बेसन लिया वहे 300 ग्राम कब से देखा जाए तो यह तकरिबन तीन कब बेसन है यहां पर आपको मच घी का इस्तमाल किया है घी को टाल देने के बाद इसमें बिल्कुल अच्छे तरीके से हमें मिला देना है ताकि जो यह घी का जो मोई में ना वह अच्छे तरीके से बेसन में मिक्स हो जाए आप अगर चाहते हैं कि आपका लड़ो और भी जादा दानीदार बनी तो मैंने इसमें नहीं किया है बेसन को घी के साथ अच्छे तरीके से मिला लेने के बाद आप इसे बांध करें जरूर चेक करें अगर यह आसानी से बंद जाएगा यानि कि बेसन में जो मौई में वह बढ़िया तरीके से मिक्स हो चुका है अब हम क्या करेंगे कि इसमें हम थ थोड़ा थोड़ा करते वी डाले वरना अगर डोग गीला हो जाएगा तो लड़ो बनाने में प्रॉब्लम्स होगी तो यहां पर मैंने कुछ इस तरह से थोड़ी थोड़ी पानी डालती हुए इसका एक सक थाटा बना करके तयार कर लिया है अब हमी क्या करना है कि इसकी हम चोटी-छोटी कंद बाल्स बना करके और कुछ इस तरीके से हाथ जाना है आप चाहते तो इन्हें हैं पीड़ी की शेप में भी बना सकते बांकर और कि दम यहां पर कुछ इस तरीके के शेप्स में बना लिए है ध्यान रिखिए कि इसे आप बहूत जादा मोटा ना रखे हलका सा पतला रखे तो सारी जो बीसन की लोया थी उससे मैंने कुछ इस तरह के से बना लिये है अब हमें इन्हें फ्राइ करना होगा तो इसके लिए मैंने यहाँ पर घी को गर्म होने के लिए रखा वाता मैं इन्हें घी में ही फ्राइ कर रही हूँ गी में इसका स्वाद बहुत ही जादा लाजवाब आता है ध्यान रिखे कि आप इसी घी या फे तेल जिसमें भी फ्राइ कर रहे हैं उसे आप बहुत जादा गर्म न करें हल्का सा मीडियम गर्म तेल या फे घी जाए और अब जो मेरा गी ये परफेट गर्म हो चुका है मैंने इसमें एक एक करके जो मेरे बेसन के सारी बॉस थे वो मैंने डाल दिये है मेरे थोड़ी जादा है तो मैं इन्हें दो बैचेस में फ्राइ कर रहे हूँ पकने में थोड़ा सा समय लगता है तो आपको इसे थोड़ा पेशिंस के साथ पकाना है अच्छी तरीके से इसे गोल्डेन होने तक पकाए ताकि बेसन अंदर उपर दोनों तरफ से बढ़िया तरीके से पक जाए दीरी दीरी आप देख रहे होँगे कि अब इनका जो रंगे हो चीन्ज होना शुरू हो चुका है, हलका तो यहां पर यह सारे बेसन के बॉस हैं बहुत यह अच्छ तरीके से गोल्डेन ब्राउन हो चुकी है तो अब हम इने निकाल करके side कर लेते हैं और जो बाकी बचेवे balls हैं उन्हें भी हमें बिल्कुल इसी तरीके से low flame पर fry करना है ध्यान रिकी कि अगर fry करते करते आपको ऐसा लग रहा है कि आपका घी याफी तेल थोड़ा जादा गर्म हो गया है और जो balls हैं वो जल्दी जल्दी brown हो रहे हैं लेकिन अंदर से कच्छे रह जा रहे हैं तो आप पहले gas का flame off करके घी याफी तेल को हलका सा ठंडा कर ले इसक मारी बॉल्स को बिलकुल इसी तरीके से fry कर लेने के बाद अब हमें इसे चोटी चोटी तुकड़ों में तोड़ा हैं हाथों से कुछ इस तरीके से क्योंकि अब हम इसे grind करने वाले हैं तो कुछ इस तरह से इनका चूरा बना लेने के बाद अब मैं यहाँ पर एक grinder jar ले रही हूँ क्योंकि मैं इसे grinder jar में grind करने वाली हूँ आप चाहे तो इसे आप खलपिट्टे पर भी कूट करके और इसके बाद उसे आप चान सकते हो तो मैंने यहाँ पर jar में डाल दिया है सारा चूरा मैं इसे दो बैंचेस में grind करने वाली हूँ क्योंकि मेरा थोड़ा जादा है और अब मैंने यहाँ पर इसे grind करके और इसका powder बना करके तयार कर लिया है यह देखें जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि आप इसे खलपिट्टे पे भी कर सकते हो जो भी प्रोसेस आपको आसान लगता है आप उस तरीके से इसे पीश सकते हो और अब मैंने यहाँ पर एक बड़ा सा प्लेट याफी परात लिया हूँ है और इसमें मैंने एक छणी रखा ह क्योंकि अब हम इस चुर्मा को अभी जो हमने बनाया है ग्राइंट किया है उसे हमें चानना है ताकि अगर इसके ऊपर कोई बड़ी तुकड़ी हो जो की अच्छे से ग्राइंड ना हो पाया हो तो वह उपर ही रह जाए और नीचे में बिल्कुल बारिक वाला जो हमारा प तो मैं इसे साइट कर देती हूं अगर आपका थोड़ा जादा बचा हुए ना तो आप उसे वापस से ग्राइंड करके और फिर से चान करके इसमें डाल सकते हूं इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूं फ्लेवर के लिए दो बड़े चमच इलाइची का पावडर पोहत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसमें लड़ू का इसी के साथ मैं डाल रही हूं चीनी का पावडर यह नॉर्मल चीनी पी जिसे मैं घर में घर में ग्राइंड करके यूज किया है अगर आपके पास वो है तो आप उसका इसमाल भी कर सकते हो चीनी की बात की जाए तो आप अप बिल्कुल हलका सा ग्राइंड किया हुआ है और अब हमें इन साल चीजों को बिल्कुल बढ़िया तरीके से बेसन में मिला देना है और इसे अच्छे तरीके से मिला देने के बाद ना यह हमारा चुर्मा रेडी हो जाएगा यह चुर्मा राजस्थान में बाटी के साथ सर् दो, दो तीजी Empress चमच करते हैं भी भी ताले, घी डाले से जो हमारे लड्डू बनेंगे वो बिल्कल परफेक्ट बनेंगे, बिल्कल अच्छे तरीके से सौ्फट बनेंगे, थोड़ा थोड़ा घी डालने के बाद उसे मिलाने के बाद कुछ से बांद करके चेक करें अगर यह ऐसानी से बन जाएगा ना यानि कि यह साइन है कि हमारा लड़ू बिल्कुल परफेक्ट टेक्शर में है अब इसमें घी डालने की ज़रुरत भी नहीं है हाला कि अगर आपका नहीं बंद रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा घी और डाले तो यहाँ पर अच्छे तरीके से मिला देने के बाद अब हमें फटा-फट से लड़ुए बनानी है इनके लड़ु बनाने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी आप बैस थोड़ा सा हिस्सा लहीं जितने बड़े जोटे आप लड़ु बनाना चाहते हैं और बैस इसे हातों से अच्छे तरीके से दबाते जाए थोड़ा सा आप इसे हातों में घुमाओगे तो बढ़िया तरीके से राउंट बन जाएगा आगे देखो पहरा लड़ु बनकर तयार हो चुका है बिल्कुल दानीदार बना है जब आप बनाओगे न तो बनाने से ही आपको बिल्कुल पता चलेगा कि वो कितना अच्छा दानीदार बन रहा है बांधने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी बहुत ही अच्छे तरीके से आसानी से बन जाएगा इसी तरीके से मैंने आपको एक और लड़ु बनागर के दिखाया बिल्कुल इसी तरीके से बागी सभी लड़ु को हमें बनाती जाना है तो लड़ु की ऊपर से तो आपने देख लिए कि कितना परफेक्ट लग रहा है अब मैं आपको इसके अंदर का हाल दिखाती हूँ यह देखे लग रहा है ना बिल्कुल दानेदार और विल्कुल परफेक्ट हमने इसमें सूजी का भी इस्तमाल नहीं किया है फिर विए बहुत ही बढ़िया दानेदार बनता है तो हमारी आज की यह चारो रेसिपीज बनके तयार हो चुकी है चारो बहुत ही आजान है और बहुत ही टेस्टी है और हमारे लड़ु गुपाल के फेवरिट है इन में से आप कौन सी रेसिपी ट्राइ करने वाली हो और अगर आप और भी रेसिपीज देखना चाहते हो तो मैंने पहले ही बहुत सारी रेसिपीज अबलोड किये वी है जिनका मैंने एक प्लेलिस्ट बना दिया है और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जरू से चेक करिएगा तो मिलोंगी आप सी किसी दूसरी वीडियो में तब तक के लिए आप बढ़िया सी धूम धाम से जन्मास्ट में मनाईए और अपनी पूरी परिवार के साथ खुश रहे स्वस्त रहे तांकी सूमच राधी राधी जे श्रीक्रिष्न